ਕਾਰਾਂ ਦੇ ਰੰਗ ਕਾਲੇ ਕਾਲੇ ਬੰਦੇ ਅਸੀਂ ਮਾੜੇ ਵਾਲੇ।
Hello guys, welcome back in another video, welcome to Technical Sukkur. दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कुछ इस तरह की urdu shayari status video जो कि आप सैंपल में देख चुके हैं। सो गाइस, अगर इस तरह की वीडियो आप बनाओगे तो वीडियो बहुत ही कमाल की लगने वाली है। इस वीडियो को बनाने के लिए आपको क्या करना होगा, वीडियो को ना लाइक करना होगा और चैनल को ना सब्सक्राइब करना होगा। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को लाजमी से प्रेस करना होगा। और वीडियो एडिट करने के लिए जो भी मटीरियल यूज़ करूँगा उन सब की लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी, तो भाई आपने डिस्क्रिप्शन से जाकर डाउनलोड कर लेनी है। और दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा यार, मुझे इंस्टाग्राम पे आप फॉलो करें, जो भी क्वेश्चन आप पूछना चाहें, जो भी चाहे आप जो है आपको समझ नहीं आता तो आप जो है इंस्टाग्राम पर मुझसे पूछ सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। So guys first of all आपने क्या करना है, यहाँ पर अपना KineMaster एप्लीकेशन ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद आपने यहाँ पे प्लस वाला आइकन आपको देखने को मिल रहा है, तो आपने इस प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपसे यहाँ पर जो है तीन आपको रेशो सिलेक्ट करने को, आपने क्या करना है, यहाँ से वन बाय वन वाला रेशो सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर मैं इस पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने से ही आपकी गैलरी ओपन हो जाएगी। तो भाई आपने क्या करना है, सबसे पहले तो आपने एक फ़ोटो सिलेक्ट करना है अपनी गैलरी से। तो यहाँ से मैंने एक फ़ोटो डाउनलोड करके रखा है, तो यहाँ से मैं उस फोटो को सिलेक्ट कर लेता हूँ। सिंपली फ़ोटो पे टैप करना और यहाँ पर आपने ओके कर देना है। तो हमारा फ़ोटो जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आ चुका है। अब आपने क्या करना है, इस फोटो की जो लेयर है इस पर आपने टैप करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एडजस्टमेंट का, तो आपने इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके से आपको एक इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो भाई आपने यहाँ पर फिल कर देना है इसे। फिल करने के बाद अपनी दोनों फिंगर की मदद से इस फोटो को आपने जो है फुल स्क्रीन कर देना है। ठीक है, यहाँ से मैं इसे फुल स्क्रीन कर देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके से आपने इसे फुल स्क्रीन कर देना है ताकि जो हमारी फ़ोटो के जो कॉर्नर में कोई भी ऐसी जगह ना बचे। ठीक है, यहाँ से मैं इसे फुल स्क्रीन कर देता हूँ। ओके, सो फुल स्क्रीन करने के बाद आपने सिंपली यहाँ पर ओके कर देना है। ओके करने के बाद फिर से आपने इस फोटो की जो टाइमलाइन है इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से आपने खींच कर थोड़ा सा इसकी टाइमलाइन को आपने बढ़ा देना है ताकि जो हमारा स्टेटस जितने सेकंड का है उतने सेकंड की हम वीडियो बना सकें। उसके बाद आपने क्या करना है, सिंपली यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे। तो आपने क्या करना है, यहाँ से नीचे आ जाना है। यहाँ पर आपको विग्नेट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आपने क्या करना है, इस विग्नेट वाले ऑप्शन को ऑन कर देना है। ठीक है, यहाँ से मैं इसे विग्नेट वाले ऑप्शन को ऑन कर देता हूँ। इससे हमारी जो इसकी जो विग्नेट है ये ब्लैक हो जाएगी। उसके बाद आपने एडजस्टमेंट पे क्लिक करना है। ये देखिए यहाँ पर आपको एडजस्टमेंट का ऑप्शन देखने को मिलेगा। एडजस्टमेंट पे क्लिक करना है और यहाँ से आपने इसकी ब्राइटनेस को थोड़ा सा आपने कम कर देना है। ठीक है, उसके बाद आपने इसके कॉन्ट्रास्ट को भी थोड़ा सा बढ़ा देना है। ठीक है, उसके बाद आपने इसे सेचुरेशन को भी थोड़ा सा बढ़ा देना है। ठीक है, इस तरीके से आपकी जो फोटो है वो अपने हिसाब से आप एडजस्टमेंट कर सकते हैं। मैं अपने हिसाब से कर रहा हूँ। उसके बाद आपने सिंपली यहाँ से इसे ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपने यहाँ से फर्स्ट में आ जाना है। ठीक है, यहाँ से मैं फर्स्ट में आ जाता हूँ।
अब आपने क्या करना होगा कि भाई आपने यहाँ से लेयर पे क्लिक करना है, ठीक है। लेयर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको मीडिया का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो आपने क्या करना है, इस मीडिया वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। मीडिया पे क्लिक करने के बाद अब आप यहाँ से जो है एक green screen poetry video download कर लें, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी, ठीक है। यहाँ से मैं उसे ऐड कर लेता हूँ। सो गाइज आपने इस ग्रीन स्क्रीन Poetry वीडियो को बस ऐड कर लेना है। यहाँ से मैं इसे ऐड कर लेता हूँ। सिंपली इस पर टैप करना होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ग्रीन स्क्रीन Poetry वीडियो यहाँ पर कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलेगी। तो भाई आपने क्या करना है, यहाँ पर एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा साइड में, तो आपने इस फिल वाले ऑप्शन पे सेंटर पे क्लिक करना है और यहाँ से आपने फिट टू फुल स्क्रीन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो हमारी जो ग्रीन स्क्रीन वीडियो है वो फुल स्क्रीन में हो जाएगी। उसके बाद आपने येस कर देना है, ठीक है। यहाँ से मैं इसे येस कर देता हूँ। उसके बाद आपने फिर से इसकी टाइमलाइन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद काफ़ी सारे ऑप्शन आपको यहाँ पर साइड में देखने को मिलेंगे। तो आपने यहाँ से तलाश करना होगा क्रोमा की का ऑप्शन। तो भाई आपने क्रोमा की पे जैसे ही क्लिक करना है उस, और यहाँ पर जो है आपको क्रोमा की पे आप जैसे ही टैप करेंगे तो यहाँ पर इनेबल का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। तो भाई आपने क्या करना है, यहाँ पर इस इनेबल वाले ऑप्शन को आपने यहाँ से ऑन कर देना है, ठीक है। यहाँ से मैं इसे ऑन कर लेता हूँ। ऑन करने के बाद थोड़ा सा आपने इसे एडजस्ट कर लेना है ताकि ग्रीन स्क्रीन जो लेयर होती है वो अच्छे तरीके से यहाँ पे सही हो जाए, ठीक है। यहाँ पर कुछ इस तरीके से। उसके बाद आपने यहाँ पर क्या करना है, इसे ओके कर देना। ओके करने के बाद अब आपने क्या करना है, यहाँ पे लेयर पे क्लिक करना है। लेयर पे क्लिक करने के बाद आपको मीडिया का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आपने मीडिया पे क्लिक करना है। मीडिया पे क्लिक करने के बाद अब यहाँ से आपने एक जो है टेम्पलेट वीडियो ऐड करनी होगी, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। तो भाई आपने इस ब्लैक स्क्रीन टेम्पलेट वीडियो को भी ऐड कर लेना है, ठीक है। यहाँ से मैं इसे ऐड कर लेता हूँ। ऐड करने के बाद अब आपने क्या करना है, यहाँ पर इसे फुल स्क्रीन कर देना है। यहाँ पर आपको ये कॉर्नर का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर आपने क्लिक करना है और इसे यहाँ से आपने फुल स्क्रीन कर देना है और यहाँ से आपने थोड़ा सा इसे साइड में इस तरीके से आपने हटा देना है, ठीक है। यहाँ पर कुछ इस तरीके से। उसके बाद आपने क्या करना है, इसे ओके कर देना है। ओके करने के बाद अब आपने फिर से इसकी लेयर पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको इसकी जो लेयर का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर क्लिक करने के बाद अब आपने थोड़ा सा नीचे आ जाना है। यहाँ पर नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ब्लेंडिंग का। ये देखिए, यहाँ पर आपने क्या करना है, इस ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो थोड़ा सा आपने फिर से नीचे आ जाना है। यहाँ पर आपको स्क्रीन का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो भाई आपने क्या करना है, यहाँ पर स्क्रीन पे टैप कर देना है। जैसे आप स्क्रीन पे टैप करेंगे तो इस ब्लैक स्क्रीन वीडियो का जो ब्लैक पार्ट है वो ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद आपने यहाँ पर सिंपली इसे ओके कर देना है। ओके करने के बाद अब आप देख सकते हैं यहाँ पर जो कुछ इस तरीके से हमारी जो वीडियो बन चुकी है। अब आपने क्या करना है, यहाँ पर इस फोटो पे टैप करना है। टैप करने के बाद जितनी हमारी ग्रीन स्क्रीन Poetry है इसकी टाइमलाइन को भी आपने बढ़ाकर इसके बराबर का कर देना है, ठीक है। उसके बाद आपने ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपने इससे ब्लैक स्क्रीन वीडियो पे टैप करना है और यहाँ पर आपने इसकी जो फालतू पार्ट इस साइड में है इसे आपने ट्रिम करना है। ट्रिम कैसे करना है, यहाँ पर आपको कैंची का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आपने कैंची पे क्लिक करना है और साइड में आपको trim to right of play head पे आपने क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो इसका जो साइड वाला पार्ट है वो ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपने इसे ओके कर देना है, ठीक है। ओके करने के बाद अब आपने इस साइड पे आ जाना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से हमारी जो ये स्टेटस पोइट्री वीडियो है बन चुकी है। अब मैं आपको थोड़ा सा प्ले करके दिखाता हूँ। इससे पहले मैं इसका वॉल्यूम जो है वो ऑफ़ कर देता हूँ ताकि जो है कॉपीराइट का कोई इशू ना हो। उसके बाद यहाँ से मैं इसका भी वॉल्यूम ऑफ़ कर देता हूँ, ठीक है। तो आप अपनी फ़ोटो लगाकर इस तरह की वीडियो बना सकते हैं और यहाँ पर बहुत ही कमाल की वीडियो बनती है, ठीक है। यहाँ पर मैं इसे प्ले कर देता हूँ, ठीक है। तो ये मैंने यहाँ से इसे प्ले कर दिया। तो आप भी देख सकते हैं यहाँ पर हमारी जो स्टेटस पोएट्री वीडियो कुछ इस तरीके से बन चुकी है, जो कि देखने में बहुत ही कमाल की लग रही है। सो गाइज़, अगर आपको कोई भी बात समझ नहीं आई, कोई डाउट है, तो आप जो है मुझे इंस्टाग्राम पर जो है मैसेज कर सकते हैं, वहाँ पर मैं आपको इसका रिप्लाई करूँगा और जो चीज़ आपको चाहिए होगी वहाँ पर मैं आपको प्रोवाइड कर सकता हूँ, ठीक है। तो आपने इंस्टाग्राम पे आना है, मुझे फॉलो करना है, लाजमी से फॉलो करना है, क्योंकि जो है मैं वहाँ पर आपको जो है इसका रिप्लाई भी करूँगा और जो आपकी प्रॉब्लम है उसे भी इंशाल्लाह सॉल्व करूँगा। तो इससे जो है वीडियो को आपने सेव कैसे करना है, यहाँ पर इस साइड में आपको और एरो का ऑप्शन देखने को मिलेगा, या इस पर यहाँ पर, या आपके पास जो kinemaster है उसमें यहाँ पर भी हो सकता है, ठीक है। यहाँ पर शेयर का ऑप्शन है, तो यहाँ पर एरो पे मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ से देखें यहाँ पर टेन एटी पी में या जो सेवन ट्वेंटी पी में आप इसे जो हाई रेस में जो है सेव कर सकते हैं। यहाँ पर सेव का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। तो जैसे आप सेव पे क्लिक करेंगे तो आपकी वीडियो जो है एक्सपोर्ट होना स्टार्ट हो जाएगी। तो इस तरीके से आप जो है स्टेटस वीडियो बना सकते हैं। सो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई तो इसे लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें। मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें और दुआओं में मुझे भी याद रखें। अल्लाह हाफिज़ एंड गुड बाय।